Hi friends, welcome to my Dvija. क्या आपके न्यूबॉर्न बच्चे के आँखों में से पानी या पीले कलर का कोई sticky चिकट सा लिक्विड निकल रहा है, गंदापन निकल रहा है, और आप as a mother actually confuse हो कि बच्चे के आँखों में से क्या निकल रहा है? ऑलमोस्ट 80% बच्चों को ये इशू होता है पहले एक साल के अंदर। यूजुअली ये कैसे हो जाता है कि जब भी आप सुबह उठते हो, हम बड़े लोग, तभी हमारे आँख के कॉर्नर पे कुछ येलो कलर का गंदगी होता है जो हम लोग मुंह धो के क्लीन कर देते हैं और वो फिर पूरा दिन ठीक रहता है। बच्चे की आंखों से ये पूरा दिन निकलता रहता है, पानी टपकता है, यहाँ से निकलता है, यहाँ से निकलता है, कभी वो येलो गंदापन आ जाता है, कभी-कभी बच्चे की आंख पूरी तरह से चिपक जाती है, बच्चे की आंखों के साइड में भी येलो डॉट्स दिखते हैं, कभी-कभी ये जो निकल रहा है आंखों में से उसे रब करने की वजह से, बच्चे का हाथ लगने की वजह से आंखों के नीचे का हिस्सा रेड भी हो सकता है। तो बहुत कॉमन है। ये बेसिकली क्यों होता है, उसके लिए हम लोग क्या-क्या होम रेमेडीज कर सकते हैं और यस, कौन से सिचुएशन में हम लोग को अपने doctor के पास जाना है, ये सब कुछ जानेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में। अगर आपको my dvija का ये वीडियो, ये आइडिया अच्छा लगे तो नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उसके ऊपर पक्का क्लिक करना और हम लोग को, my dvija family को आपके फैमिली का एक पार्ट बनने में हेल्प करना। अब ये होता क्या है, हम सब लोग खुद की आंखें देखो, आंखें बड़ी खूबसूरत होती है, आंखें बातें करती है, आंखें इमोशंस जताती है, आंखें एक्साइटमेंट बताती है, but at the same time आंखों में हमेशा एक पर्टिकुलर मॉइस्चर होता है। आप जब भी आंखें देखोगे उनमें एक स्लाइट मॉइस्चर होता है। तो हम अडल्ट्स के केस में कैसा हो रहा है, आंखों में मॉइस्चर है, वो मॉइस्चर इस कॉर्नर पे आता है एग्जैक्टली इस इनर वाले लेयर के यहाँ पे, और वहां से एक डक्ट होता है, मतलब एक ओपनिंग पाइपलाइन है छोटू सा, जो पानी उस पाइपलाइन में जाता है, फिर नीचे निकलता है, फिर गले में से होके नीचे चला जाता है। अब ये पाइपलाइन हम सबकी बॉडी में है, इसीलिए हमारी आंखें में अगर कभी पे एक्स्ट्रा पानी भी आ जाए तो कई बार वो ऑटोमेटिकली ड्रेन आउट भी हो जाता है। बट बच्चों के केस में ये जो पाइपलाइन है वो कभी-कभी ब्लॉक होती है। सो, अगर ये पाइपलाइन ब्लॉक है, मतलब ये जो डक्ट है, it's called आंखों में से नाक की तरफ जाने वाला डक्ट, अगर वो डक्ट ब्लॉक है तो जितना भी पानी बच्चे के नेचुरल मॉइस्चर रहेगा आंखों में, वो इधर यहाँ से पानी की तरह ड्रेन आउट हो जाएगा या वो येलो sticky सब्सटेंस की तरह पूरे आंख में फैल जाएगा। तो क्या ये normal है? Yes, the way I said almost 80% बच्चों में ये देखा जाता है। यस, किसी में बहुत ज़्यादा, किसी में बहुत कम, बट डक्ट का ब्लॉक होना ये बहुत ज़्यादा normal है। अभी हम लोग जानते हैं कि इसके लिए करना क्या होता है। मेरी बड़ी डॉटर है सिया, उसको ये कंसर्न चालू हो गया था ऑलमोस्ट तीन साढ़े तीन महीने के आसपास। और मैं क्या करती थी, हम लोग बड़े लोग जैसे गंदगी निकालते हैं अपने उंगली से, वैसे अपने हाथ अच्छे से क्लीन करके लिटरली वो पूरा दिन निकालती थी।
पूरा हिस्सा जिधर जिधर लगा हुआ है। और मेरा बच्चा बहुत रोता था, और जब भी जब बच्चा रोता था, एक्चुअली मैं भी थोड़ा बहुत रो लेती थी साथ में, लेकिन मैं उसको बोलती थी बच्चा सी नो क्लीन करना पड़ेगा ना। बट फिर मैंने मेरे doctor से बात की, तभी मुझे समझ में आया कि अपनी उंगली से क्लीन करना ये काफ़ी ज़्यादा बुरा आइडिया है। तो आइडियली बोलता है कि हर दो से तीन घंटे बाद, डिपेंड्स ऑन आपके बच्चे की आंखों में गंदापन कितने टाइम के बाद आ रहा है, प्रिफरेबली आपको लुक वार्म वाटर, पानी गर्म नहीं होना चाहिए, ठंडा नहीं होना चाहिए, स्लाइटली गुनगुना पानी लो, उसमें कॉटन लो, कॉटन को डिप करो, स्क्वीज करो। याद रखो इतना भी स्क्वीज नहीं करो कि कॉटन में कुछ भी पानी ना रहे, and at the same time इतना भी गीला नहीं रहे कि आंखों में पूरा पानी पानी हो जाए। सो जस्ट डम्प्ड चाहिए वो। फिर लेके अच्छे से आँख को क्लीन करो, फिर ये क्लीन होने के बाद उसको डस्टबिन के अंदर डाल दो। याद रखो ये क्लीन किया, वापस उसी पानी में डाला, वापस धोया, वापस उसी से क्लीन किया, this is not a good idea. इससे infection बढ़ने की पॉसिबिलिटी होती है। तो आप चाहिए तो दो तीन छोटे छोटे पीसेस कर लो कॉटन के, डिप करो, निचोड़ो, फिर अच्छे से क्लीन करो, उसको डस्टबिन में डाल दो, दूसरा पीस लो। यूजुअली दो या तीन पीसेस में आंख बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगी। ये अगर हम लोग आइडियली दो तीन बार भी दिन में करते हैं तो भी आंख अच्छे से क्लीन रहेगी और infection नहीं बढ़ेगा। First thing. Second thing, it's called duct massage. Duct massage करने के दो तरीके हैं, मैं आपको दोनों भी तरीके बता देती हूँ। एक तरीका है आपके लिटिल फिंगर को यूज करो। याद रखो आपको आईबॉल्स या आंख के ऊपर या आंख के नीचे किधर भी नहीं दबाना है। आपको इससे आंखों का जो एकदम अंदर का हिस्सा है, सो आंख जहां पे जाके नाक को मिलती है, जस्ट वहां पे जो स्किन होता है वहां पे दबाना है एंड मसाज। वन टू, ऊपर नीचे, three four and five. Same case में दबाया एंड डाउन, नाक की डायरेक्शन में उसको लेके आना है, वी दबाया एंड then down. याद रखो ये इतना भी प्रेशर नहीं होना चाहिए कि बच्चे को तकलीफ हो, और इतना भी सॉफ्ट नहीं होना चाहिए कि बच्चे को पता भी नहीं चले मसाज चल रहा है। So it's slightly with pressure, so दबाया and then down. So ideally हम लोग बोलते हैं बच्चे के स्किन का जब भी आप दबा रहे हो तभी उतना सा पैच स्लाइटली व्हाइटिश हो जाता है, फिर जैसे ही छोड़ते हो वापस नॉर्मल हो जाता है, वापस दबाते हो तभी स्लाइटली व्हाइटिश हो जाता है। ये एक इंडिकेशन है समझने के लिए कि आपका प्रेशर सही जा रहा है। ये हो गया लास्ट फिंगर से। अगर आपको इस फिंगर से नहीं करना है तो आप आपका फर्स्ट फिंगर यूज कर सकते हो। एकदम इनर साइड से नीचे, एकदम इनर साइड से नीचे। ये बच्चे को यहाँ पे और यहाँ पे दोनों भी तरफ आपको देना है, दिन में तीन से चार बार, एट ए टाइम दस बार करना है। ऐसा अगर आप लोग करोगे तो यूजुअली आठ दस दिन में आपको रियलाइज होगा कि वो पानी आना रुक गया है, वो येलो sticky चीज आना रुक गया है एंड eyes लुक हेल्दी।
नेक्स्ट थिंग, अगर आप लोगों को रियलाइज हो कि आँख के नीचे कुछ इन्फेक्शन जैसा स्प्रेड हो रहा है, रेडनेस स्प्रेड हो रहा है, बच्चे ने आंखें मसल मसल के लाल कर दी है, तो फिर माइट भी आपको एक बार आपके doctor को दिखाना पड़ेगा। वो कुछ एंटीबायोटिक्स, कुछ आई ड्रॉप्स देते हैं जिससे वो चीज़ हील आउट भी हो जाती है। अभी पुराने ज़माने की एक आइडिया, पुराने ज़माने में बोलते थे कि ब्रेस्ट मिल्क ये one of the best healer है, मतलब उसके जितने फ़ायदे हैं उतने फ़ायदे और किसी चीज़ में नहीं है। ये आपके बच्चे के लिए सबसे बेस्ट दवाई है, जो मेरी मदर इन लॉ ने भी बोला था कि आ, मैं मेरी डॉटर के लिए भी यूज़ करूँ। और ऐसे बहुत सारे नोन लोग हैं जो लोग सजेस्ट करते हैं कि माँ के दूध का एक ड्रॉप अगर बच्चे के आंखों में डाल दो तो वो भी हीलिंग, मतलब इन्फेक्शन की तरफ आँख को जाने से बचा सकता है और हीलिंग में भी हेल्प कर सकता है। श्रेया, क्या ये साइंटिफिकली प्रूवन है? The answer is no. ये एक आइडिया है जो साइंटिफिकली प्रूवन नहीं है, but at the same time अगर आप लोग ये आइडिया करते हो तो इसका कोई हार्म भी नहीं है। मतलब या तो ये अच्छा करेगा या तो ये कुछ भी नहीं करेगा। दिन में कितनी बार? हार्डली एक बार, एक एक ड्रॉप। सो हार्म नहीं करेगा अगर फायदा नहीं किया तो। फायदा करता है कि नहीं for sure, the way I said scientifically proven नहीं है, बट ये मेरी दादे सास, मतलब मेरे घर में 94 ईयर ओल्ड ओल्ड लेडी है, uh, मेरी मदर इन लॉ जो अप्रॉक्सीमेटली 70 के करीब है, और मैं, हम लोग फोर जनरेशन साथ में रहते हैं। और मेरी बच्चियों के लिए वो लोग कहते थे कि ये घरेलू नुस्खा है, करके देखो, फ़ायदा नहीं हुआ तो हार्म भी नहीं होगा। ये हो गई आंखों को लेके कुछ बहुत खूबसूरत चीज़ें। याद रखो, आंखें अपने आप में बहुत कुछ कहती है, तो अगर आंखों का ख्याल रखोगे तो बच्चों के लिए भी उसे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो अगर बच्चों की आंखों में से पीलापन या पानी निकल रहा है तो ये कुछ चीज़ें ट्राई करो एंड यस, बच्चे को पक्का अच्छा लगेगा। Thank you so much all of you for watching this particular video. Do like, comment and share. Thank you and bye.